नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel padhai adda पे। आज मैं आप लोगों को क्लास टेंथ icse के फिजिक्स के चैप्टर वन का कंप्लीट numericals कराने वाला हूं दोस्तों, वो भी आपके एक्सरसाइज का कंप्लीट numericals. तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, हर एक numerical को आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं। पहले मैं आप लोगों को कुछ बता देता हूँ फार्मूलाज, तो आप लोग देखिएगा ध्यान से दोस्तों। मोमेंट ऑफ फोर्स का फार्मूला होता है, मोमेंट ऑफ फोर्स, इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों क्या, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स का यूनिट न्यूटन, डिस्टेंस का यूनिट मीटर, तो इसका यूनिट हो गया क्या दोस्तों, न्यूटन मीटर। उसी तरीके से एक, एक कॉन्सेप्ट हम लोग और जानते हैं क्या कि प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट हमारा क्या बोलता है, principle of moment at equilibrium condition, at equilibrium condition क्या बोलता है कि अगर कोई बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो उस टाइम जो उसका क्लॉकवाइज मोमेंट होगा दोस्तों, क्या क्लॉकवाइज मोमेंट वो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट के बराबर होगा। Sum of all clockwise moment is equal to the sum of all anti clockwise moment. और यहाँ पे एक चीज और आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा का डायरेक्शन दोस्तों, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा का डायरेक्शन, एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की अपोजिट का डायरेक्शन। तो क्लॉकवाइज में जो हम वैल्यू लेते हैं वो लेते हैं नेगेटिव, और क्लॉक और एंटी क्लॉकवाइज में जो वैल्यू लेते हैं दोस्तों मोमेंट का वो पॉजिटिव। बस इतना आप लोग को ध्यान रखना है, आपके बा-, उसके बाद आपका पूरा एक्सरसाइज का क्वेश्चन बन जाएगा। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन देख रहे हैं। बोल रहा है कि the moment of a force of 10 newton about a fixed point O is 5 newton metre, calculate the distance of the point O from the line of action of the force. बोल रहा है कि एक पॉइंट है O, यहां से कुछ दूर पे यहाँ पे फोर्स लग रहा है दोस्तों कितना, 10 न्यूटन का, 10 न्यूटन का, और इसकी वजह से इसमें जो मोमेंट आया, मोमेंट ऑफ फोर्स है आया वो 5 न्यूटन मीटर का मोमेंट ऑफ फोर्स आया। तो बोल रहा है कि ये जो डिस्टेंस है दोस्तों, ये डिस्टेंस कितना होगा हमें बताइए। तो हम जानते हैं क्या कि moment of force is equal to होता है मोमेंट ऑफ फोर्स, मतलब हम सीधा बोल सकते हैं कि हमें क्या फाइंड करना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो मोमेंट ऑफ फोर्स होता है क्या दोस्तों, force into perpendicular distance, force into perpendicular distance. तो हमारा फोर्स दिया हुआ है 10 न्यूटन, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें फाइंड करना है, और मोमेंट ऑफ फोर्स हमारा दिया हुआ है 5 न्यूटन मीटर। तो यहाँ से हमारा परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ जाएगा।
Five newton metre upon ten newton. Newton से न्यूटन कैंसिल, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, दैट मीन्स हमारा परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया दोस्तों one by two metre. That means इसे हम बोल सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव मीटर, या फिर इसी को सेंटीमीटर में चेंज करें तो हो जाएगा हमारा फिफ्टी सेंटीमीटर। इस तरीके से आप इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये समझ में आया तो, और इसका सॉल्यूशन भी मैं यहाँ पे लगा दिया हूँ दोस्तों, तो आप लोग ये भी देख सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो यहाँ पे बोल रहा है a nut is opened by a wrench of length ten centimetre. एक नट है दोस्तों, इस नट को एक रेंच जो है, एक रेंच जो है, थोड़ा सा मैं बना देता हूँ आप लोग के लिए। ये एक रेंच, ये एक नट है, इस नट को ये रेंच जो है, बोल रहा है a nut is open by a wrench और रेंच ऑफ लेंथ टेन सेंटीमीटर। इसका लेंथ कितना है दोस्तों, टेन सेंटीमीटर बोल रहा है इस रेंच का length. If the least force required is five newton, और इस पे जो इसको खोलने के लिए इस पे जो फोर्स लगा रहे हैं दोस्तों वो कितना लग रहा है, फाइव न्यूटन का। तो बताइए कि find the moment of force needed to turn the nut. तो इस नट को टर्न करने के लिए, इस नट को टर्न करने के लिए कितना मोमेंट ऑफ फोर्स लगाना पड़ेगा। तो मतलब हमें मोमेंट ऑफ फोर्स फाइंड करना है। हमें फोर्स दे दिया है और उसका लेंथ यानी कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें दे दिया है। तो हम जानते हैं दोस्तों कि moment of force, moment of force is equal to क्या होता है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यानी कि ये जो दिया हुआ सेंटीमीटर में है, इसको हम लोग चेंज कर लेंगे दोस्तों किसमें, मीटर में। तो मीटर में चेंज करने के लिए हम इसको डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से। तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन मीटर। कितना हो जाएगा दोस्तों, जीरो पॉइंट वन मीटर। और फोर्स हमारा दिया हुआ है फाइव न्यूटन और ये आ गया जीरो पॉइंट वन मीटर और ये न्यूटन। तो इस हिसाब से हमारा आ गया दोस्तों, ये पॉइंट हटेगा नीचे टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, मतलब one by two newton metre. That means इसे हम बोल सकते हैं जीरो पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर का मोमेंट ऑफ फोर्स चाहिए इस नट को घूमने के लिए। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इसका सॉल्यूशन भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इस हिसाब से आप लोग इसको भी बना सकते हैं दोस्तों। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, बोल रहा है a wheel of diagram sorry diameter two metre. एक व्हील है जिसका डायमीटर है दोस्तों टू मीटर। कितना है, two metre. Is shown with the axle at O, और इसका फिक्स है ये किस पे, ओ पे। अब force F two newton is applied at B, और बी पे एक दो न्यूटन का फोर्स लग रहा है। In the direction shown in the figure, इस डायरेक्शन में लग रहा है तो इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो पूछ रहा है calculate the moment of force about in the centre O. तो इस सेंटर ओ के along moment of force find करना है और पॉइंट ए के along moment of force find करना है। हमें डायमीटर का लंबाई दिया हुआ है दोस्तों टू मीटर तो यहाँ से हमें मतलब पूरा ए बी का डिस्टेंस दिया हुआ है दो मीटर, तो हमें ओ बी कितना मिल जाएगा, रेडियस, जो कि हो जाएगा टू मीटर का आधा, मतलब वन मीटर। ओ बी हमारा कितना हो जाएगा, वन मीटर। तो क्वेश्चन फर्स्ट में हमारा वही बोल रहा है कि ओ पॉइंट के अलोंग उसका मोमेंट ऑफ फोर्स कितना होगा। तो बी से ओ के बीच का डिस्टेंस कितना हो जाएगा दोस्तों, वन मीटर। मतलब हमें यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस मिल गया कितना, वन मीटर का, जो कि किसके बराबर है, ओ बी के बराबर। और यहाँ पे फोर्स हमारा कितना लग रहा है, टू न्यूटन। तो मोमेंट ऑफ फोर्स हमारा हो जाएगा क्या, मोमेंट ऑफ फोर्स हो जाएगा क्या, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स है हमारा दो न्यूटन और परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा वन मीटर, जो कि आ गया कितना, टू न्यूटन मीटर। उसी तरीके से सेकंड बोल रहा है क्या, पॉइंट ए के अलोंग। तो यहाँ पे हमें पता है दोस्तों फोर्स लग रहा है पॉइंट बी पे और ए तक का डिस्टेंस दिया हुआ है दो मीटर। यहाँ पे फोर्स है हमारा दो न्यूटन, तो मोमेंट ऑफ फोर्स हमारा क्या हो जाएगा, ए के अलोंग हो जाएगा force into perpendicular distance. Force है हमारा दो न्यूटन, ये भी है दो न्यूटन, दो मीटर, तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा फोर न्यूटन मीटर। इस तरीके से आप इसको भी बना सकते हैं दोस्तों, इसका भी सॉल्यूशन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। हम आप लोग के लिए इसका भी सॉल्यूशन यहाँ पे दे रखा हूँ। बस यहाँ पे आप लोग को एक चीज़ ध्यान देना है कि ये जो फोर्स लग रहा है दोस्तों, इसकी वजह से ये क्लॉकवाइज मोमेंट करेगा। क्लॉकवाइज मोमेंट करेगा तो जिसकी वजह से इसका जो <clears throat> मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा दोस्तों, सॉरी, जो मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा वो नेगेटिव होगा। नेगेटिव शो करता है क्लॉकवाइज मोमेंट को, नेगेटिव शो करता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन को। बस आप लोग को ये ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या बोल रहा है, the diagram shows two forces F one and F two. यहाँ पे आप देख रहे हैं एक एफ वन और एक एफ टू, दो फोर्स अप्लाई हो रहा है, एक फाइव न्यूटन का और एक थ्री न्यूटन का, acting at point A and B, point A पे और बी पे अप्लाई हो रहा है। Of a rod pivoted at O, एक रॉड है जो किस पॉइंट पे फिक्स है, ओ पे पाइवोटेड है, सच दैट ओ ए दिया हुआ है टू मीटर और ओ बी दिया हुआ है four metre. Calculate the moment of force F one about O. इस एफ वन के अलोंग इस ओ के, इस एफ वन फोर्स के वजह से इस ओ के, ओ पे कितना मोमेंट ऑफ फोर्स लगेगा वही हमें फाइंड करना है। तो हमें पता है क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमारा फोर्स कितना है, एफ वन कितना है, फाइव न्यूटन। तो हमारा जो डी वन मान लीजिए डिस्टेंस डी वन, यहाँ से यहाँ को हम डी वन मान लेते हैं, ये डी वन, तो डी वन हमारा कितना है और इसको मान लेते हैं डी टू, ठीक है। तो ये डी वन कितना दिया हुआ है दोस्तों, टू मीटर। तो हमारा मोमेंट ऑफ फोर्स आ जाएगा क्या, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स हमारा है five into two newton metre, that means कितना जाएगा, टेन न्यूटन मीटर। और टेन न्यूटन मीटर तो यहाँ पे फोर्स लग रहा है नीचे, इसके वजह से ये ऐसे घूमेगा, तो ऐसे घूमेगा तो ये हो गया एंटी क्लॉकवाइज। क्या हो गया दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट।
उसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन में हमारा बोल रहा है the moment of force F two about O, F two को फाइंड करना है, एफ टू अबाउट ओ, हमारा एफ टू यहाँ पे है और ओ के अलोंग, तो यहाँ से ओ बी का डिस्टेंस कितना, जो डी टू है वो फोर मीटर है, तो यहाँ से इसका मोमेंट ऑफ फोर्स आ जाएगा दोस्तों फोर इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो फोर से हमारा कितना थ्री न्यूटन का, और डिस्टेंस हमारा यहाँ पे फोर न्यूटन, फोर मीटर का, तो यहाँ पे आंसर आ गया थ्री फोर जा ट्वेल्व न्यूटन मीटर। और इसका डायरेक्शन क्या होगा, ये ऐसे घूमेगा दोस्तों, जो कि क्लॉकवाइज होगा। क्या होगा, क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज में हम वैल्यू लेते हैं क्या, नेगेटिव, तो यहाँ पे ये होगा नेगेटिव का ट्वेल्व न्यूटन मीटर। यहाँ पे नेगेटिव सिर्फ शो कर रहा है क्या कि ये क्लॉकवाइज मोमेंट कर रहा है। अब थर्ड में हमारा बोल रहा है क्या, total moment of two forces about O. अब टोटल मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होगा इस पॉइंट ओ पे, तो सम कर देंगे, मतलब एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट और क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों को जोड़ देंगे, तो ये एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट है और ये clockwise moment, sum of anti clockwise moment plus clockwise moment, ऐसे करके जोड़ देंगे। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हमारा आया है टेन न्यूटन मीटर का और ये माइनस ट्वेल्व न्यूटन मीटर का एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट, तो यहाँ से आ गया माइनस टू न्यूटन मीटर। मतलब ये ऑब्जेक्ट जो है वो इधर ही घूमेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही, पर कितने न्यूटन मीटर से, टू न्यूटन मीटर के फोर्स से। ये नेगेटिव शो कर रहा है कि इसका डायरेक्शन क्या रहेगा, क्लॉकवाइज रहेगा। तो आप लोग इसका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्लियरली आप लोग को पता चल रहा होगा ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन दिखा रहा है नेगेटिव, तो मतलब वो जो टोटल मोमेंट ऑफ फोर्स होगा हमारा कितना होगा, टू न्यूटन मीटर का होगा। तो इस तरीके से आप लोग, अब चलते हैं हम लोग दोस्तों next question, question number five. आप लोग देखिएगा ध्यान से, बोल रहा है two forces each of magnitude ten newton act vertically upwards and downward respectively at the two ends A and B of uniform rod of length 4 meter which is pivoted at midpoint as shown in figure. So determine the magnitude of the resultant moment of force about the pivot O. मतलब यहाँ पे रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स हमें फाइंड करना है इस O के अलोंग। तो आप देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दो फोर्स लग रहा है, एक पॉइंट ए पे लग रहा है, एक पॉइंट बी पे लग रहा है और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, एक इधर लग रहा है तो एक इधर लग रहा है। तो इस फोर्स की वजह से ये रॉड कैसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। और इस फोर्स की वजह से ये ऐसे घूमेगा, ये भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। और यहाँ से यहाँ का ये बोल रहा है कि मिड पॉइंट में पाइवोट है, तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस हो जाएगा टू मीटर, ये भी डिस्टेंस हो जाएगा दोस्तों कितना, टू मीटर। अब हम पहले क्या करेंगे, इसका क्लॉकवाइज मोमेंट मतलब दोनों एंड पे ए पे और बी पे ओ के अलोंग मोमेंट निकाल लेंगे और फाइनली क्या करेंगे, दोनों को, दोनों का रिजल्टेंट निकालेंगे। तो पहला हम निकाल रहे हैं एट ए, ए पे निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे जो हमारा मोमेंट ऑफ फोर्स हो जाएगा दोस्तों मोमेंट ऑफ फोर्स क्या हो जाएगा यहाँ पे, फोर्स हमारा कितना है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो हमारा फोर्स है 10 न्यूटन और डिस्टेंस है दोस्तों 2 मीटर, तो जो कि आ जाएगा 20 न्यूटन मीटर। उसी तरीके से एट बी भी यही आएगा 20 न्यूटन मीटर। तो रिजल्टेंट क्या हो जाएगा दोस्तों, resultant R E S U L T A N T, ये रिजल्टेंट हो जाएगा इसका क्या, रिजल्टेंट, जो रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स होगा एट ओ वो क्या हो जाएगा दोस्तों, तो 20 न्यूटन मीटर और ये माइनस, दोनों माइनस होगा, माइनस इसलिए होगा क्योंकि दोनों है जो क्लॉकवाइज मोमेंट कर रहा है, तो माइनस फोर्टी न्यूटन मीटर आ जाएगा इसका resultant moment of force at O. तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग को समझ में आ गया होगा, तो आप लोग यहाँ पे इसका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, ये 20 न्यूटन मीटर आ गया, वो भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमेशा जो वैल्यू लिया जाता है वो नेगेटिव वैल्यू लिया जाता है दोस्तों। तो आप देख रहे हैं कि 20 न्यूटन मीटर क्लॉकवाइज, 20 न्यूटन मीटर क्लॉकवाइज और फाइनल जो टोटल मोमेंट ऑफ फोर्स आया ओ पे वो भी 40 न्यूटन मीटर क्लॉकवाइज। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 6 आप लोग के लिए यहाँ पे figure shows two forces each of magnitude 10 newton acting at points A and B at a separation 50 centimeter in opposite direction. आप देख रहे हैं कि यहाँ है पॉइंट ओ और ये दोनों ए और बी के बीच का डिस्टेंस है 50 सेंटीमीटर और ए पे लग रहा है 10 न्यूटन का फोर्स, बी पे भी लग रहा है 10 न्यूटन का फोर्स, पर अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। अब क्वेश्चन पूछ रहा है calculate the resultant moment of two forces about the point A. इस पॉइंट ए पे रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स कितना होगा, इस पॉइंट बी पे रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स कितना होगा, and O and O is situated exactly in the middle of the two forces. अब और साथ ही साथ पूछ रहा है थर्ड में क्या सिचुएटेड एग्जैक्टली, अब यहाँ पे मोमेंट ऑफ फोर्स कितना होगा ओ पे। ये तीनों पॉइंट पे आपको resultant moment of force find करना है। तो पहला हम करेंगे कहाँ पे, एट ए पे। तो आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ से हमारा फोर्स एक इधर लग रहा है, एक यहाँ पे ए पे ही लग रहा है। अब देखिए इस फोर्स बी जो लग रहा है, अगर यहाँ से इसका डिस्टेंस यहाँ तक देखने की कोशिश करें तो वो आ रहा है हमारा कितना, 50 सेंटीमीटर। इसको जब हम बदलेंगे मीटर में दोस्तों तो ये आएगा 0.5 मीटर। तो आप देख रहे हैं कि इस पॉइंट ए पे बी की वजह से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है दोस्तों वो 0.5 मीटर है। तो बी की वजह से इस पॉइंट ए पे जो moment of, moment of force होगा बी के, बी की वजह से at A from B, B से जो ए पे मोमेंट ऑफ फोर्स होगा, moment of.
force at A from B वो कितना होगा दोस्तों? तो moment of force is equal to force into perpendicular distance. तो फोर्स हमारा लग रहा है टेन न्यूटन का और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो गया? जीरो पॉइंट फाइव मीटर। तो यहाँ से आ जाएगा दोस्तों कितना, ये पॉइंट हटेगा नीचे टेन, टेन से टेन कैंसिल, फाइव न्यूटन मीटर आ गया एट पॉइंट ए। अब ए की वजह से ए पे कितना मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा, इस ए की वजह से ए पे ही कितना मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा, तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये पॉइंट ए पे ही है, तो पॉइंट ए से ए तक का डिस्टेंस कितना होगा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो मीटर। ए से ए पे ही डिस्टेंस कितना होगा, जीरो मीटर, जिसके वजह से ए पे जो मोमेंट ऑफ फोर्स होगा दोस्तों वो ए की वजह से वो कितना होगा, जीरो न्यूटन मीटर होगा, जीरो न्यूटन मीटर होगा। तो अगर हम रिजल्टेंट निकालना चाहेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अगर ये इधर इसको खींचेगा तो ये ऐसे घूमेगा, दैट मीन्स क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। तो यहाँ से ये clockwise five newton metre metre plus zero, तो ये कितना आएगा, फाइव न्यूटन मीटर का ही रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा ए पे। उसी तरीके से अगर बी पे हम resultant moment of force find करना, करने की कोशिश करें तो इस ए की वजह से सिर्फ आएगा, बी की वजह से फिर जीरो हो जाएगा। तो बी पे भी जो रिजल्टेंट मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा दोस्तों वो कितना आएगा, फाइव न्यूटन मीटर का। और अब ओ पे हम फाइंड करने की कोशिश करें, ओ पे फाइंड करने की कोशिश करें तो इसकी वजह से, मतलब ए की वजह से ओ पे आधा हो जाएगा डिस्टेंस, ये टोटल था पचास सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ हो जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर। तो देख रहे हैं दोस्तों कि इस बी ए की वजह से इस ओ पे कितना मोमेंट ऑफ फोर्स आएगा, तो फोर्स हमारा है दस न्यूटन का और डिस्टेंस हो गया दोस्तों कितना, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। इसको जब हम मीटर में बदलेंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव मीटर होगा। तो ए की वजह से कितना हो जाएगा, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो फोर हो गया टेन न्यूटन, डिस्टेंस हो गया जीरो पॉइंट टू फाइव मीटर। तो ये आ गया दोस्तों, ये हटेगा नीचे तो हंड्रेड, टेन वन जा टेन, एक जीरो एक जीरो, तो टू पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर आ गया एट ए। उसी तरीके से एट बी कितना आएगा, ये भी टू पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर आएगा सेम। तो रिजल्टेंट कितना हो जाएगा दोस्तों, तो आप देख रहे हैं कि ये इधर घूमेगा क्लॉकवाइज, ये भी क्लॉकवाइज, तो दोनों जुड़ जाएगा, तो रिजल्टेंट कितना हो जाएगा फाइव न्यूटन मीटर का, और वो भी क्लॉकवाइज होगा। तो इस तरीके से आप लोग का सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा दोस्तों। आप लोग इसका सॉल्यूशन भी यहाँ पे देख सकते हैं। क्या बोल रहा है कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है पॉइंट ए से फोर्स का वो टेन न्यूटन है और बी से कितना है जीरो पॉइंट फाइव मीटर, जिसकी वजह से, और देखिए दोस्तों, और ए पे ही डिस्टेंस कितना है जीरो मीटर का है, तो इस पे जो मोमेंट ऑफ फोर्स होगा वो जीरो होगा, जिसकी वजह से टोटल मोमेंट ऑफ फोर्स जो है दोस्तों ए पे वो कितना हो जाएगा फाइव न्यूटन मीटर का। उसी तरीके से बी पे भी फाइव न्यूटन मीटर का, और दोनों क्लॉकवाइज होगा, तो जो फाइनल जो हमारा आएगा वो भी फाइव न्यूटन मीटर का आएगा, और वो भी कितना आएगा, कौन से डायरेक्शन में आएगा दोस्तों, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएगा।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या बोल रहा है, a steering wheel of diameter 0.5 metre is rotated anti-clockwise by applying two forces each of magnitude 5 Newton. Draw a diagram to show the application of force and calculate the moment of force applied. क्या बोल रहा है कि एक स्टीयरिंग व्हील है, एक स्टीयरिंग व्हील है जिसका डायमीटर है दोस्तों कितना, 0.5 metre, rotated anti clockwise, anti clockwise rotate कर रहा है, मतलब इस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है बाय अप्लाइंग टू फोर्सेस। अब इस पे टू फोर्स अप्लाई हो रहा है दोस्तों, और जिसके वजह से ये कहाँ कहाँ रोटेट कर रहा है, ईच ऑफ मैग्नीट्यूड, मतलब एक फोर्स मान लीजिए इधर, एक फोर्स मान लीजिए इधर, जिसके वजह से ये क्या हो रहा है, इसको मान लेते हैं एफ वन, इसको मान लेते हैं एफ टू, और दोनों पे पाँच न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहा है। कितना पे, कितना न्यूटन, पाँच न्यूटन का फोर्स। तो ड्रॉ अ डायग्राम, तो ये तो हो गया उसका diagram, application of force and calculated the moment of force applied. तो पूछ रहा है क्या दोस्तों कि कैलकुलेट कीजिए मोमेंट ऑफ फोर्स इस पे जो है वो कितना अप्लाई हो रहा है। तो आप जानते हैं क्या, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं दोस्तों, इधर लग रहा है एक फोर्स और एक फोर्स ऐसे लग रहा है, तो ये फाइव न्यूटन और ये फाइव न्यूटन, ऐसे भी कर सकते हैं। आपके लिए इस तरीके से आसान हो जाएगा दोस्तों। तो आप लोग देखिएगा ध्यान से इसका सॉल्यूशन। और क्या होता है कि मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होता है, मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होता है, जब दो फोर्स दोनों इक्वल हो तो कोई भी एक फोर्स लेके और उसके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेके हम जो है उसका मोमेंट ऑफ फोर्स फाइंड कर सकते हैं। तो मोमेंट ऑफ फोर्स क्या होगा, आइदर फोर्स, कोई भी फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो यहाँ पे कोई भी एक फोर्स ले लेते हैं फाइव न्यूटन का, और डिस्टेंस कितना हो गया दोस्तों, जीरो पॉइंट फाइव मीटर। तो ये हटा नीचे टेन आया, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो हमारा five by two newton metre, that means two point five newton metre इसका हो जाएगा आंसर। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मोमेंट ऑफ कपल क्या बोलता है, either force into couple arm. तो कपल आर्म कितना है, zero point five metre, moment of couple कितना हो गया, फाइव न्यूटन इंटू जीरो पॉइंट फाइव, जो कि आ गया zero point sorry two point five newton metre. तो ये आप लोग डायग्राम देख सकते हैं और आप लोग इस तरीके से भी इसको बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट दोस्तों। तो आप देखिएगा, बोल रहा है अ यूनिफॉर्म मीटर रूलर। जैसे ही बोल दे यूनिफॉर्म मीटर रूलर, मतलब एक मीटर का एक रूलर है, एक स्केल है एक मीटर का, pivoted at its mid point, जो कि कहाँ पे फिक्स है दोस्तों, अपने मिड पॉइंट पे पाइवोटेड है। इसको ओ मान लेते हैं, इस पॉइंट पे ये फिक्स है। A weight of 50 GF is suspended at one of one at one end of it. इसके एक एंड में 50 GF का जो है वो क्या है, वेट लटका हुआ है। तो बोल रहा है where a weight of 100 GF should be suspended to keep the rule horizontal. मान लीजिए कि इधर 50 GF का वेट सस्पेंडेड है, तो ये क्या होगा, स्केल जो है इधर झुकने लगेगा, इधर रोटेट करने के लिए झुकने लगेगा। मीन्स ये कौन सा डायरेक्शन हो गया, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गया।
अब इधर बोल रहा है कि इस साइड हम कहाँ पे 100 जीएफ का वेट लटकाएँ ताकि ये जो मेरा हॉरिजॉन्टल जो इधर झुक रहा है वो क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। ये पूरा है दोस्तों 100 सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ कितना हो जाएगा 50 सेंटीमीटर, ये भी 50 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि कितना मोमेंट ऑफ फोर्स जो, सॉरी, ये जो 100 जीएफ का वेट है हम इधर कहाँ पे लटकाएँ, किस डिस्टेंस पे लटकाएँ कि हमारा ये जो स्केल है वो हॉरिजॉन्टल हो जाए। तो हम जानते हैं दोस्तों अकॉर्डिंग टू यहाँ पे लगाएँगे प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट, क्या लगाएँगे, according to principle of moment at equilibrium state. अब क्या होगा, जब ये बैलेंस हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, तो उस टाइम दोनों साइड फोर्स लगेगा, लेकिन ये कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्केल में। तो उस कंडीशन को बोलते हैं हम लोग क्या, इक्विलिब्रियम स्टेट। तो इस टाइम जो होता है दोस्तों वो क्या होता है, clockwise moment equal to anti clockwise moment, यही होता है। तो देख रहे हैं यहाँ पे कि इस 50 जीएफ की वजह से ये क्लॉकवाइज मोमेंट करेगा और ये 100 जीएफ जो इधर लटकाएँगे, कहाँ पे लटकाएँगे भी फिक्स पता नहीं है, पर जो लटकाएँगे वो इधर मूव कराएगा, मतलब क्लॉकवाइज घुमाएगा। तो क्लॉकवाइज मोमेंट में जो मोमेंट हो जाएगा वो यहाँ पे वेट को हम लोग डब्लू मान लेते हैं, क्योंकि सॉरी वेट यहाँ पे दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है डब्लू वन और लिख लेते हैं D one is equal to W two और डी टू। ये हो गया डब्लू वन वेट इसका डब्लू वन जो कि है हंड्रेड जी एफ, और ये है डब्लू टू जो कि है फिफ्टी जी एफ, और ये मान लेते हैं D one sorry D two, और ये इधर हमको डी वन फाइंड करना है, डी वन हमें फाइंड करना है। तो डब्लू वन पता है हमें कितना, हंड्रेड जी एफ, डी वन हमें पता है, पता नहीं है, फाइंड करना है। डब्लू टू हमें पता है फिफ्टी जी एफ, डी टू भी हमें पता है कितना, फिफ्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ से ये जी एफ से जी एफ कटेगा और ये फिफ्टी से फिफ्टी, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों डी वन मेरा आ गया फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, मतलब हम उसको जो हंड्रेड जी एफ का वेट है उसे हम ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर पे लटकाएँगे तो ये स्केल जो है हमारा क्या हो जाएगा, हॉरिजॉन्टली बैलेंस्ड हो जाएगा। तो आप लोग को आशा करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा दोस्तों। इसका भी सॉल्यूशन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, कहाँ पे लटकाएँगे इसे, तो हंड्रेड जी एफ का तो 25 सेंटीमीटर पे लटकाएँगे तो ये हमें इस स्केल को क्या कर देगा, हॉरिजॉन्टली बैलेंस कर देगा। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दोस्तों नाइन की तरफ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा क्या बोल रहा है, अ यूनिफॉर्म मीटर रूल। फिर से एक यूनिफॉर्म मीटर रूल आ गया, मतलब हंड्रेड सेंटीमीटर का एक स्केल है, कितना है, हंड्रेड सेंटीमीटर का स्केल है।
Balance horizontally on a knife edge, वो जो है एक चाकू के एज पे बैलेंस है, प्लेस्ड एट 58 सेंटीमीटर मार्क, जो कि कहाँ पे मार्क है दोस्तों, यहाँ पे है नाइफ 58 सेंटीमीटर पे, कितना पे, 58 सेंटीमीटर पे ये नाइफ मार्क है। बोल रहा है when a weight of 20 GF is suspended from one end, अब एक साइड जो है ये 20 जीएफ का वेट सस्पेंडेड है, पर हमें पता नहीं कौन से साइड है, तो हम दिमाग लगाएँगे कि कौन से साइड ये हो सकता है, उसके बाद उसका डायग्राम बनाना है और what is the weight of the rule और इस स्केल का वेट फाइंड करना है। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन इस टाइप का आपका एग्जाम में पूछता है और बहुत बार पूछा है दोस्तों, हर बार पूछा है। तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोग ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप लोग के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों। ये हो गया 100 मीटर का, 100 सेंटीमीटर का स्केल, 29 सेंटीमीटर पे, सॉरी कितना 58 सेंटीमीटर पे, 58 सेंटीमीटर पे एक नाइफ रखा हुआ है। आप देख सकते हैं दोस्तों स्केल का कम पार्ट इधर है बचा हुआ और ज्यादा पार्ट इधर है, तो ऑब्वियस बात है कि स्केल इधर झुकेगा, तो स्केल इधर झुकेगा, ये 20 जीएफ का वेट हमें किधर देना होगा, इधर देना होगा। तो इस हिसाब से यहाँ तक का डिस्टेंस है 58, ये टोटल है 100, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, 100 माइनस 58, दैट मीन्स 42 सेंटीमीटर। तो ये डिस्टेंस हो जाएगा हमारा कितना, 42 सेंटीमीटर। अब पूछ रहा है कि बताइए कि ये स्केल का वेट कितना होगा, इस स्केल का वेट हमें पूछ रहा है। तो ये तो हो गया इसका डायग्राम, फर्स्ट का आंसर हो गया ये। अब इसका वेट हम फाइंड करेंगे किसका, स्केल का। तो आप लोग जानते हैं दोस्तों स्केल एक हॉरिजॉन्टल मैटर, हॉरिजॉन्टल ऑब्जेक्ट है, और हॉरिजॉन्टल ऑब्जेक्ट है तो इसका जो वेट होगा दोस्तों इसके एकदम मिडिल पे, मिडिल पे पूरा वेट इसका भार होगा, इस स्केल का पूरा भार जो है मिडिल पे होगा। मतलब इस स्केल का जो वेट है हम कहाँ पे फाइंड करेंगे, 50 सेंटीमीटर पे। इसी पे इसका जो वेट होगा दोस्तों, इसका स्केल का वही वेट हो जाएगा इस स्केल का वेट। इस पॉइंट पे जो स्केल का वेट होगा वही वेट कहलाएगा स्केल का वेट। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ से इस पॉइंट से जो मिड पॉइंट है स्केल का वेट जहाँ से वहाँ से इसका डिस्टेंस कितना है दोस्तों, 8 सेंटीमीटर। आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना है, 8 सेंटीमीटर। तो हम लोग फाइंड करते हैं according to the principle of moment. Principle of moment क्या होता है कि क्लॉकवाइज मोमेंट। तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये ऐसे घूमेगा स्केल, मतलब कौन सा डायरेक्शन, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और ये 20 जीएफ का इसको इधर घुमाएगा तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गया। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट क्या हो जाएगा हमारा, जो स्केल का वेट जो हमें पता नहीं है तो वो हम मान लेते हैं डब्ल्यू, और डिस्टेंस कितना है दोस्तों, तो 8 सेंटीमीटर। और क्लॉकवाइज मोमेंट जो यहाँ पे क्लॉकवाइज मोमेंट जो हो रहा है 20 जीएफ की वजह से, जिसका डिस्टेंस कितना? 42 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम यहाँ से W is equal to हमारा हो जाएगा 20 G F into forty two centimetre upon 8 centimetre. Centimetre से सेंटीमीटर खत्म, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट, टू वन जा टू, ट्वेंटी वन। तो W जो है वेट जो है वो कितना आ जाएगा? 105 GF आ जाएगा स्केल का वेट। मतलब इस स्केल का, स्केल का वेट कितना है? 105 GF। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आप लोग इसका आंसर यहाँ पे देख सकते हैं आसानी से। 105 GF वेट आ गया स्केल का। तो चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर क्या था ये 9 था, 10 की ओर। तो आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 10 में आप लोग के लिए डायग्राम भी दे दिया है। बोल रहा है the diagram shows a uniform bar supported at the middle point O. एक यूनिफॉर्म बार है जो ओ मिडिल पॉइंट पे सपोर्टेड है। A weight of 40 GF is placed at a distance 40 centimetre. आप देख रहे हैं कि 40 सेंटीमीटर पे एक वेट 40 GF का रखा हुआ है to the left of the point A, इस पॉइंट ए के लेफ्ट साइड। अब पूछ रहा है how can you balance the bar with the weight of 80 GF। तो बताइए कि 80 GF का एक वेट जो है वो किधर रखेंगे यहाँ पे ताकि ये बार जो है बैलेंस हो जाए, क्योंकि ये 40 GF रखें तो इसके वजह से ये इधर घूमने लगेगा, हमें इसको बैलेंस करना है। तो हमें क्या करना होगा, 80 GF का वेट इस पे रखना होगा इधर, ताकि ये क्या करे, इसे बैलेंस करे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी हम लोग लगाएंगे क्या, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट लगाएंगे। क्या लगाएंगे, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट। तो according to the principle of moment, इस वेट की वजह से ये इधर घूमेगा। अब जब 80, 80 केजी का वेट रखेंगे तो वो इधर घुमाएगा। तो ये हो गया हमारा एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट और ये हो गया हमारा क्लॉकवाइज मोमेंट। तो हम यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट बोलता है क्लॉकवाइज मोमेंट और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो क्लॉकवाइज मोमेंट हमारा कितना है दोस्तों, यहाँ पे इसकी वजह से तो इधर हमें वेट दिया हुआ है जिसको हम W मान लेते हैं, W इंटू डी, और इधर भी W इंटू डी या फिर W one D one W two D two. तो वेट जो है क्लॉकवाइज का वो कितना है, 80 GF का। कहाँ पे रखना है हमें पता नहीं, मतलब D1 हमें फाइंड करना है। W2 हमें पता है 40 GF और D2 भी पता है कितना, 40 सेंटीमीटर। इस हिसाब से हम यहाँ से D1 हमारा कितना हो जाएगा, 40 GF into forty centimetre upon eighty GF। तो GF से GF कैंसिल, 41 जा 42 जा 80, ये आ गया हमारा 20 सेंटीमीटर। तो मतलब D1 हमारा कितना आ गया, 20 सेंटीमीटर। मतलब हम कहाँ पे रखेंगे इसको, 20 सेंटीमीटर पे रखेंगे 80 GF का वेट को। तो ये हॉरिजॉन्टली जो है ये बार बैलेंस हो जाएगा।
तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका आंसर दोस्तों। आप लोग को यहाँ भी मैं कंप्लीट सॉल्यूशन दे के रखा हूँ, तो आप लोग को जो अच्छा लगे, जैसे अच्छा लगे वैसे आप लोग बनाइए, पर मेरा मकसद है आप लोग को समझाना और आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा दोस्तों। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 11 बोल रहा है figure shows a uniform metre ruler, एक यूनिफॉर्म मीटर रूलर है 0 से 100 सेंटीमीटर तक का, प्लेस्ड ऑन ए फलक्रम, जो कि फलक्रम पे प्लेस्ड है, एट इट्स मिड पॉइंट, और ये मिड पॉइंट ये 50 सेंटीमीटर ओ बोल रहा है, and having a weight of 40 GF at the 10 centimetre mark. एक 40 जीएफ का वेट है जो कि कितने पे मार्क है, 10 सेंटीमीटर पे, and a weight of 20 GF at the 90 centimetre mark, और एक वेट है 20 जीएफ का जो कितना पे मार्क है, 90 सेंटीमीटर पे। Is the metre rule is in equilibrium, तो चेक करना है क्या मीटर रूलर जो है वो इक्विलिब्रियम में होगा। इफ नॉट, अगर नहीं हुआ तो how will the rule turn, तो रूल जो है, ये स्केल जो है वो किधर टर्न करेगा वो बताना है। And how can the rule be brought in equilibrium by using an additional weight of 40 GF। अगर ये बैलेंस नहीं है, हॉरिजॉन्टल नहीं है, इक्विलिब्रियम नहीं है, तो इस 40 जीएफ का वेट को हम किधर रखेंगे ताकि ये बैलेंस हो जाए। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, क्या ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में है या नहीं। तो हमें क्लॉकवाइज मोमेंट और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों निकालना होगा, और दोनों बराबर आ गया तो हम बोल सकते हैं कि ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, और अगर नहीं आया तो क्या होगा, अनइक्विलिब्रियम कंडीशन में है। हमें इक्विलिब्रियम लाने के लिए ये 40 जीएफ का वेट कहीं ना कहीं रखना होगा। तो पहले हम फाइंड करते हैं, पहले चेक करते हैं क्या ये इक्विलिब्रियम कंडीशन पे है। तो यहाँ पे ये 40, यहाँ से इसका डिस्टेंस कितना हो गया दोस्तों, 50 माइनस 10, दैट मीन्स 40 सेंटीमीटर डिस्टेंस होगा इसका। तो ये, ये जो इसकी वजह से इधर ढूंढे घूमेगा तो ये हो जाएगा हमारा एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट पहले निकाल लेते हैं दोस्तों। एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट कितना हो जाएगा, वेट है हमारा कितना 40 जीएफ और डिस्टेंस है डी वन, दैट मीन्स ये हो गया 40 इंटू 40, दैट मीन्स चार छह सोलह सौ, उम, सिक्सटीन हंड्रेड जी एफ सेंटीमीटर। ये आ गया एंटी क्लॉकवाइज। उसी तरीके से क्लॉकवाइज निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी जी एफ इंटू, ये भी 40, जो कि आ गया चार दूनी आठ सौ जी एफ सेंटीमीटर, ये इतना आ गया। तो आप देख रहे हैं कि क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों अलग अलग आ रहा है, मतलब ये क्या है, बैलेंस नहीं है, इक्विलिब्रियम नहीं है। तो इक्विलिब्रियम नहीं है तो बोल रहा है ये किधर टर्न करेगा। तो आप देख रहे हैं दोस्तों इधर का एंटी मोमेंट ऑफ फोर्स जो ज्यादा है वो इधर टर्न करेगा, तो हमें क्या करना होगा, इस साइड रखना होगा 40 जीएफ का वेट को, पर किस पोजीशन पे रखना होगा ये हमें पता नहीं है। तो हमें एक चीज पता है क्या, कि जब इक्विलिब्रियम कंडीशन होता है तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट और क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं। तो क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हमारा आ रहा है 1600 जीएफ सेंटीमीटर और क्लॉकवाइज आ रहा है 800 जीएफ सेंटीमीटर।
तो बताइए कि हमें 1600 जीएफ सेंटीमीटर करने के लिए इधर और कितना चाहिए? 800 जीएफ सेंटीमीटर का मोमेंट ऑफ़ फोर्स चाहिए। तो 40 40 में हम इतना मल्टीप्लाई करें कि हमारा 800 हो जाए। 40 में हम 20 सेंटीमीटर अप्लाई कर देंगे तो 800 हो जाएगा। मतलब हमें ये है कि ये जो 40 जीएफ का वेट है उसे हमें कहाँ रखना होगा? 70 पे रखना होगा, 70 पे। तब यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस होगा 20 जी 20 सेंटीमीटर और इस तरीके से ये आएगा 800 8 800 जीएफ सेंटीमीटर यहाँ का और 800 जीएफ सेंटीमीटर यहाँ का, दोनों को जोड़ेंगे तो 1600 जीएफ सेंटीमीटर आ जाएगा और ये क्या कर देगा, इस बैलेंस कर देगा इसको। तो इस तरीके से आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो यहाँ पे मैं कंप्लीट सॉल्यूशन उसका लेके आया हूँ आप लोग के लिए, देख सकते हैं। क्लॉकवाइज मोमेंट आया 800 जीएफ, ये आया एंटी क्लॉकवाइज आया 1600 जीएफ सेंटीमीटर। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट जो है बराबर नहीं हुआ, तो so the metre rule in not equilibrium. तो ये क्या करेगा, एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट की तरफ़ घूमेगा, जो आप लोग को बता दिए। तो हमें 40 जीएफ का वेट जो है वो कहाँ पे रखना होगा, राइट हैंड साइड रखना होगा, मतलब इधर रखना होगा। तो यहाँ से और देखिए वो डी सेंटीमीटर मान ली है कि कहाँ पे हम रखना है, तो क्लॉकवाइज मोमेंट में हमें 20 GF into forty centimetre plus forty GF into D centimetre और टोटल क्लॉकवाइज मोमेंट कितना था हमारा 800। तो हम जानते हैं दोस्तों according to the principle of moment क्या होता है कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट और क्लॉकवाइज मोमेंट बराबर होता है। तो यहाँ से हम निकाल लिए कितना आ गया 20 सेंटीमीटर, मतलब 70 सेंटीमीटर मार्क पे हम उस वेट को रखेंगे तो ये हॉरिजॉन्टली बैलेंस हो जाएगा ये रूल। तो आप लोग को आशा करता हूँ दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। तो आप लोग देखिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या बोलता है, बोल रहा है कि when a boy weighing 20 kgf sits at one end of a 4 meter long seesaw, it gets depressed at its end. How can it be brought to the horizontal position by a man weighing 40 kgf? बोल रहा है कि एक मैन है, एक सीसाव है, ऐसे रहता है सीसाव यहाँ पे बैठने वाला। तो बोल रहा है कि a boy weighing 20 kgf sits at one end. अब इधर एक लड़का बैठा हुआ है 20 kgf का और 4 मीटर लॉन्ग सीसाव, और कंप्लीट ये कितना है, 4 मीटर का लंबा है, इसका लंबाई है। तो it gets depressed at its one end, तो एक एंड में ये झुक गया है। How can it be brought horizontal, तो इसे हॉरिजॉन्टल कैसे करेंगे by a man of 40 kgf, मतलब एक 40 केजीएफ मैन को इधर रखेंगे तो ये बैलेंस कहाँ पे इस 40 केजीएफ आदमी को बैठाएँगे ताकि ये जो सीसाव है ये बैलेंस हो जाए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दोस्तों ये कंप्लीट जो है 4 मीटर का है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो है पाइवोटेड है, ये कंप्लीट 4 मीटर का है, तो यहाँ से यहाँ 2 मीटर हो जाएगा और ये भी हो जाएगा 2 मीटर कंप्लीट डिस्टेंस। तो हमें एक चीज पता है क्या कि 20 जी एफ के जी एफ का जो लड़का है वो इस एंड में बैठा है और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है उसका ट्वेंटी सॉरी 2 मीटर। तो हम जानते हैं क्या कि clockwise moment, principle of moment हमारा बोलता है कि क्लॉकवाइज मोमेंट और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों होता है बराबर। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस लड़के की वजह से ये इधर मूव करेगा जो कि क्लॉकवाइज मोमेंट है, क्लॉकवाइज मोमेंट हम निकालेंगे 20 K G F into two metre. और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हमें पता है 40 के जी एफ, पर डिस्टेंस हमें पता नहीं कहाँ पे रखेंगे। तो इस हिसाब से दोस्तों ये 40 से जाएगा तो ये 2 आएगा और ये 2 से 2 भी जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारा डिस्टेंस आ जाएगा कितना, 1 मीटर। मतलब उस 40 के जी एफ वाले आदमी को हम 1 मीटर डिस्टेंस पे बैठाएँगे तो ये जो सी साहब है वो बैलेंस हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, according to the principle of moment anti clockwise moment is equal to clockwise moment. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट 20 के जी एफ की वजह से होगा 2 मीटर, क्लॉकवाइज डिस्टेंस जो है 40 के जी एफ इंटू डी हमें पता नहीं कहाँ पे रखेंगे, इस हिसाब से आ जाएगा कितना, 1 मीटर का। मतलब उस मोटे आदमी को या 40 के जी एफ वाले आदमी को 1 मीटर डिस्टेंस पे हम रख देंगे तो हमारा जो सी साहब है वो क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 हमारा क्या बोल रहा है। बोल रहा है a physical balance has its arms of length 60 centimetre and 40 centimetre. एक फिजिकल बैलेंस है जिसका एक आर्म है 60 सेंटीमीटर और एक है 40 सेंटीमीटर। बोल रहा है कि what weight kept on a pan, pan of longer, longer arm. तो जो लॉन्गर आर्म है इधर हम कितना वेट रखेंगे इस पेन, पेन पे ताकि ये जो balance and object of weight 100 G F on the other pan. मतलब इधर जो रखा हुआ है 100 जी एफ का वेट रखा हुआ है, तो बताइए कि इधर हम कितना वेट रखें ताकि ये बैलेंस हो जाए। तो आप पता है कि इसकी वजह से ये इधर मुड़ेगा, दैट मीन्स ये क्लॉकवाइज मूवमेंट करेगा, और ये इधर घूमेगा, इसकी वजह से ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करेगा। तो हम जानते हैं कि प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट हमारा बोलता है anti clockwise moment, C L O C K W I S A, anti clockwise moment और क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों क्या होते हैं, आपस में इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट में हमें डब्ल्यू पता नहीं है, पर हमें डिस्टेंस पता है कितना, 60 सेंटीमीटर। इधर क्लॉकवाइज में डब्ल्यू भी पता है कितना, 100 जी एफ, और डिस्टेंस भी पता है 40 सेंटीमीटर। तो यहाँ से अगर डब्ल्यू निकालेंगे तो 100 G F into forty centimetre upon 60 centimetre. तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, जो कि आ गया two hundred by three G F. तो यहाँ से अगर हम डिवाइड करेंगे तो sixty six point six six G F आएगा। तो इस तरीके से दोस्तों इसका सॉल्यूशन आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हैं, उसका सॉल्यूशन मैं यहाँ पे करके दिखा दिया आप लोग के लिए। तो अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 हमारा क्या बोल रहा है। बोल रहा है क्या कि the diagram shows a uniform metre ruler weighing 100 G F pivoted at its centre O. क्या बोल रहा है कि एक यूनिफॉर्म मीटर रूलर है जो कि पाइवोट है कहाँ पे, ओ पे। पूछ रहा है, बोल रहा है कि two weights, two weights 150 GF and 250 GF hang from the point A and B respectively, जो एक पॉइंट ए पे और बी पे हैंगिंग है respectively of the meter ruler such that O is equal to 40 centimeter and OB is equal to 20 centimeter. तो पूछ रहा है कि the total anti clockwise moment about O, इस O पे along 20 total anti clockwise moment क्या होगा? तो इस 250 GF की वजह से ये इधर घूमेगा जो कि हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, ये इसकी वजह से इधर घूमेगा जो कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितना हो जाएगा, 150 GF इंटू डिस्टेंस कितना है 40 सेंटीमीटर, जो कि आ गया कितना 6000 GF सेंटीमीटर। इसी तरीके से क्लॉकवाइज कितना हो जाएगा 250 GF इंटू 20 सेंटीमीटर, जो कि आ गया 5000 GF सेंटीमीटर। तो नेक्स्ट फर्स्ट और सेकंड का हो गया, ये फर्स्ट का आंसर, ये सेकंड का आंसर। थर्ड क्वेश्चन में पूछ रहा है the difference of anti clockwise moment and clockwise moment. तो डिफरेंस आप देख रहे हैं इधर आ रहा है 6000, इधर आ रहा है 5000, तो डिफरेंस हमारा कितना का होगा, 1000 GF सेंटीमीटर का होगा। डिफरेंस कितना होगा, 1000 GF सेंटीमीटर का। तो पूछ रहा है the distance from O where a 100 GF weight should be placed to balance the meter ruler. अब बोल रहा है कि 100 GF वेट को कहाँ पे रखें ताकि ये, ये जो हमारा स्केल है ये क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए। तो आप देख रहे हैं दोस्तों कि इधर का जो मोमेंट है और इधर का जो मोमेंट है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट ज्यादा है और क्लॉकवाइज मोमेंट कम है। तो इस 100 GF वाले वेट को हमको इधर लाना होगा और इधर मोमेंट कितना बढ़ाना होगा हमको, 1000 GF सेंटीमीटर, तभी तो जाके ये बैलेंस होगा। तो अगर हम इधर 100 GF का वेट रखेंगे तो किस सेंटीमीटर मतलब कहाँ पे रखेंगे ताकि ये जो मीटर रूलर है वो क्या हो जाए, हॉरिजॉन्टली बैलेंस हो जाए। तो चलिए हम फाइंड करते हैं। हम जानते हैं क्या दोस्तों कि प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट बोलता हमारा एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट जो कि हमारा कितना है 6000 GF सेंटीमीटर, और क्लॉकवाइज मोमेंट कितना है, क्लॉकवाइज मोमेंट क्या है 5000 GF सेंटीमीटर प्लस इधर कितना क्या फाइंड करना है, कितना दिया हुआ है हमारा 100 GF, लेकिन हमें फाइंड क्या करना है जिसके बीच में डिस्टेंस कितना पे कहाँ पे होगा। तो यहाँ से आप देखिए दोस्तों ये 5000 में 1000, 6000 में 5000 जाएगा तो 1000 GF सेंटीमीटर और इधर बचेगा 100 GF इंटू डी सेंटीमीटर। तो यहाँ से दो जीरो से दो जीरो खत्म, तो डी हमारा आ गया कितना 10 सेंटीमीटर। मतलब उस 100 GF को हमको कहाँ पे रखना होगा, 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे रखना होगा। तो ये बैलेंस जो हो जाएगा हॉरिजॉन्टली, ये रूलर जो है वो बैलेंस हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों उसका सॉल्यूशन भी है।
तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 15 हमारा क्या बोल रहा है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 15 बोल रहा है a uniform metre rule of weight 10 GF is pivoted at its zero mark. क्या बोल रहा है कि यूनिफॉर्म मीटर रूल है 100 सेंटीमीटर का और इसके जीरो मार्क पे 10 जीएफ का वेट जो है वो पाइवोटेड है, फिक्स है। तो बोल रहा है यहाँ पे जीएफ है, बोल रहा है what moment of force depressed the rule. तो कितना मोमेंट ऑफ फोर्स जो है इस स्केल को डिप्रेस करेगा, तो ये इधर घूमेगा, इसकी वजह से ये एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट करेगा। तो यही हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे हमें जानते हैं दोस्तों मोमेंट ऑफ फोर्स का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू या फिर वेट इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो हमारा वेट है टेन जी एफ और परपेंडिकुलर डिस्टेंस है दोस्तों 50 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमारा आ जाएगा कितना, 500 जी एफ सेंटीमीटर। इतना मोमेंट ऑफ फोर्स जो है इस स्केल को क्या करेगा, डिप्रेस करेगा। ये हो गया फर्स्ट का आंसर। सेकंड में हमें बोल रहा है कि how can it be made horizontal by applying a least force. अब हम इधर कितना लीस्ट लीस्ट फोर्स अप्लाई करें ताकि ये क्या हो जाए, बैलेंस हो जाए, हॉरिजॉन्टल हो जाए। तो हम लगाएँगे प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट दोस्तों, और वो होता है anti clockwise moment is equal to clockwise moment. तो यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हम निकाल चुके हैं 500 G F centimetre. Clockwise moment के लिए ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा दोस्तों, 100 सेंटीमीटर, और हमें वेट निकालना है तो 100 ये कटेगा, इधर बचेगा 5, दैट मीन्स हमारा वेट कितना आ गया दोस्तों, 5 जी एफ। सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल, तो 5 जी एफ वेट जो है इस साइड हमें देना होगा, तब जाके ये स्केल जो है हॉरिजॉन्टली क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे उसका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने उसका सॉल्यूशन भी दे रखा है। तो अब हम चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 16 हमारा क्या बोल रहा है। बोल रहा है यूनिफॉर्म हाफ मीटर रूल, एक हाफ मीटर रूल है दोस्तों 50 सेंटीमीटर का ये, और 29 सेंटीमीटर पे ये मार्क है, फिक्स है। When a mass of 20 ग्राम, इसमें एक मास है 20 ग्राम का इधर लटका हुआ है, hung from its one end. बोल रहा है ड्रॉ अ डायग्राम, तो ये हो गया उसका डायग्राम दोस्तों, फर्स्ट का आंसर हो गया ये। सेकंड बोल रहा है find the mass of the half metre rule, इस हाफ मीटर रूल का मास फाइंड करना है। हम जानते हैं दोस्तों कोई भी स्केल होता है तो उसका जो मास होता है उसके सेंटर पे ही लाई करता है, मतलब 25 सेंटीमीटर पे। तो अब हम यहाँ से इसका ये फाइंड करेंगे एम जी, तो यहाँ से हम निकालेंगे क्या, लगाएँगे principle of moment, anti clockwise moment is equal to clockwise moment. तो हम यहाँ पे देख रहे हैं इस मास की वजह से ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा और ये क्लॉकवाइज, तो यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज हमारा हो जाएगा दोस्तों कितना हो जाएगा 25 माइनस 29 माइनस 25, दैट मीन्स 29 माइनस 25, और यहाँ से हमें एम जी फाइंड करना है। और इधर क्लॉक का आ जाएगा कितना दोस्तों, क्लॉकवाइज मोमेंट का आ जाएगा 20 ग्राम इंटू 29 से 50 मतलब 21 सेंटीमीटर। तो यहाँ से ये आ जाएगा 4 इंटू एम जी is equal to twenty into twenty one, तो फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, यहाँ से आ जाएगा one hundred five G F. M G कितना आ जाएगा दोस्तों, one hundred five G F. इस तरीके से ये हो गया सेकंड का आंसर बी का। तो इस तरीके से आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों। इसका सॉल्यूशन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने इसका सॉल्यूशन भी आप लोग को दिखा रखा है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं इस चैप्टर का लास्ट numerical और क्वेश्चन नंबर 17 बोल रहा है in figure below a uniform bar of length L metre. एक यूनिफॉर्म बार है जिसका लेंथ है दोस्तों कितना, L metre. Is supported at, at its end and loaded by a weight W K G F at its middle. यहाँ पे आप देख रहे हैं एक W K G F का मिडिल पे है। In equilibrium condition find the reactions R one and R two at its ends. अब आप समझिएगा कि ये वेट जो है W ये बीच में है, अब बीच में है, अगर ये वेट जो है अगर ये खींचेगा नीचे तो इसको बैलेंस करने के लिए ये आर वन और आर टू दोनों जो है अपवर्ड रिएक्शंस लगाएँगे और इक्वल लगाएँगे। दोनों क्या लगाएँगे, इक्वल रिएक्शन फोर्स लगाएँगे ताकि ये वेट जो है और ये जो रूल है ये बैलेंस रहे। यहाँ पे दिया हुआ है क्या कि R one plus R two is equal to W and R one into one by two is equal to R two is equal to one by two. तो हम लगाएँगे प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट, क्या होता है, anti clockwise moment is equal to clockwise moment. तो यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों <clears throat> ये इसको नीचे खींचेगा W, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं, और ये दोनों R one plus R two ऊपर लगाएँगे, हम बोल सकते हैं R one plus R two is equal to क्या होगा, W। मतलब ये आर वन आर टू जितना मिल के बराबर फोर्स लगाएँगे उतना ये अकेले वेट जो है नीचे खींचेगा। और हमारे पास दिया हुआ है क्या, हिंट में दिया हुआ भी, दिया हुआ भी है कि इन इक्विलिब्रियम में, इक्विलिब्रियम कंडीशन में R one plus R two कितना होगा, आर टू डब्ल्यू के बराबर होगा, और आर वन, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं R one into one by two is equal to, एक और भी दिया हुआ R one into R by two, that means R two is equal to one by two ये दिया हुआ है, तो यहाँ से one by two one by two cancel होगा, तो R one is equal to R two आ जाएगा। मतलब आर वन जो है आर टू के क्या है, बराबर है। तो यहाँ से हम फाइंड कर सकते हैं दोस्तों, हम यहाँ पे R one plus R two को हम आर वन लिख सकते हैं और यहाँ मेरा आएगा W two, R one plus R one two R one हो जाएगा, two R one is equal to weight हो जाएगा डब्लू। यहाँ से जो रिएक्शन फोर्स लगेगा वो वेट का कितना लगेगा दोस्तों, आधा लगेगा। मतलब आर वन के द्वारा भी जो वेट का आधा लगेगा रिएक्शन और आर टू के द्वारा भी वेट का आधा लगेगा रिएक्शन। मतलब ये है कि जितना वेट नीचे लगेगा उसका आधा रिएक्शन फोर्स आर वन लगाएगा, उसका आधा रिएक्शन फोर्स आर टू लगाएगा। तो इस तरीके से इसका सॉल्यूशन आप यहाँ पे भी देख सकते हैं दोस्तों। प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट के हिसाब से R one plus R two equal to W equilibrium condition में होता है। इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये दोनों बराबर होता है। तो जब ये सिस्टम इक्विलिब्रियम है तो यहाँ पे दिया हुआ था ये दोनों बराबर, यहाँ से R one equal to R two आ गया, तो therefore two R one equal to W, R one equal to R two equal to W by two K G F. इस तरीके से दोस्तों ये चैप्टर का numerical होता है खत्म। अगर आप लोगों को ये चैप्टर सॉरी ये सारा अच्छा लगा तो आप लोग अपने दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं इसको दोस्तों। और अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब नहीं किया है।
तो आज का सेशन आपका होता है ख़त्म दोस्तों, और अगर अच्छा लगा होगा आपको तो आप अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़, और अपने दोस्तों तक भी इसको फैलाइए ताकि अपना आपका दोस्त भी है जो ये सब जान सके। और अगर इन सारे सॉल्यूशंस का पीडीएफ आप लोग को चाहिए, इन सारे numericals का पीडीएफ चाहिए, तो आप लोग टेलीग्राम में जाके इस चैनल को सर्च कर सकते हैं और यहाँ पे जाके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। मैं क्लास खत्म होने के बाद वहाँ पे इस चैनल पे अपना पीडीएफ जो है वो अपलोड कर देता हूँ, तो आप लोग वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों।